हमारा आगे सातवां प्रश्न है कि वक्र y बराबर एक्स क्यूब माइनस तीन एक्स स्क्वेयर माइनस नौ एक्स पर उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जिन पर स्पर्श रेखा x अक्ष के समांतर है। तो वक्र के हमें एक स्पर्श रेखा जो है वो x अक्ष के समांतर है, उसके लिए उन बिंदुओं को ज्ञात करना है कि वो कहाँ पर समांतर बनेगी। तो सबसे पहले हम ज्ञात करेंगे स्पर्श रेखा की प्रवणता। Y बराबर हमें दिया गया है एक्स क्यूब माइनस तीन एक्स स्क्वेयर माइनस नौ एक्स प्लस सात। तो स्पर्श रेखा की प्रवणता बनेगी डी वाई बटा डी एक्स, क्योंकि ये एक्स में समीकरण है। एक्स क्यूब का अवकलन हो जाएगा तीन एक्स स्क्वेयर और तीन एक्स स्क्वेयर का बन जाएगा तीन गुणा दो हो गया छः एक्स और नौ एक्स का हो गया नौ, सात का हो जाएगा जीरो। अब चूंकि स्पर्श रेखा जो है वो एक्स अक्ष के समांतर है, स्पर्श रेखा एक्स अक्ष के समांतर है। जब स्पर्श रेखा एक्स अक्ष के समांतर होती है तो डी वाई बटा डी एक्स की वैल्यू जो होगी वो जीरो हो जाएगी, इसलिए यहाँ पर डी वाई बटा डी एक्स का मान आ जाएगा जीरो। तो ये बनेगा तीन एक्स स्क्वेयर माइनस छः एक्स माइनस नौ की वैल्यू भी हो जाएगी जीरो। तीन एक्स स्क्वेयर माइनस छः एक्स और माइनस नौ बराबर जीरो। नौ का गुणा करें तीन से तो बनता है माइनस का सताईस। तो ऐसी दो संख्याएं जिनका गुणा बने माइनस सताईस और जोड़ बने माइनस छः, तो वो हो जाएंगी माइनस का नौ एक्स और प्लस का छः एक्स माइनस नौ बराबर जीरो। इन दोनों में से हम कॉमन लेंगे तो आएगा हमारे पास में तीन एक्स, बच गया एक्स माइनस तीन, इनमें कॉमन आएगा तीन, बचेगा एक्स माइनस तीन बराबर जीरो। अब कॉमन लेंगे तो आएगा एक्स माइनस तीन और तीन एक्स प्लस तीन बराबर जीरो। जब x माइनस तीन के बराबर होगा जीरो तो इससे x की वैल्यू आएगी हमारे पास में तीन, और जब तीन एक्स प्लस तीन बराबर होगा जीरो तो इससे x की वैल्यू बनेगी माइनस तीन बटा तीन यानी कि माइनस का एक। तो ये हमारे पास दो बिंदु आ गए, एक तो x बराबर तीन और एक x बराबर हो गया माइनस का एक। तो इन बिंदुओं के ऊपर स्पर्श रेखा जो है वो x अक्ष के समांतर होगी। अब निर्देशांक ज्यामिति में बिंदु जो होते हैं वो एक पेयर के रूप में होते हैं, जोड़े के रूप में। तो x का मान ज्ञात हो गया तो इससे हम y का मान ज्ञात करेंगे। जब x का मान होगा तीन, जब x का मान होगा तीन तो y का मान क्या बनेगा, इसके लिए आपको जो दी गई समीकरण है उसको काम में लेना पड़ेगा। जो हमारी दी हुई समीकरण है एक्स क्यूब माइनस तीन एक्स स्क्वेयर माइनस नौ एक्स प्लस सात, तो उसमें x की वैल्यू आ जाएगी तीन। तो ये बनेगा तीन की क्यूब माइनस तीन गुणा तीन की स्क्वायर माइनस नौ गुणा तीन और प्लस का सात। तीन की क्यूब होगी सताईस, तीन की स्क्वायर होगी नौ, नौ तीन फिर सताईस, फिर नौ तीन सताईस और प्लस का सात। प्लस सताईस से माइनस सताईस कट गया, सताईस में से घटाएंगे सात तो आ जाएगा माइनस का बीस। और जब x की वैल्यू होगी माइनस का एक तो y का मान हो जाएगा माइनस एक की क्यूब माइनस तीन माइनस एक की स्क्वायर माइनस नौ गुणा माइनस एक और प्लस का सात। माइनस एक की क्यूब होती है माइनस एक, माइनस एक की स्क्वायर होगी प्लस की एक, गुणा करेंगे तो बनेगा माइनस तीन, माइनस नौ गुणा माइनस एक हो गया प्लस नौ और प्लस का सात, नौ और सात हो गए सोलह, सोलह में से घटा देंगे हम चार तो बच जाएगा प्लस का बारह। तो इसलिए वो बिंदु हमारे पास में आ गए, x का मान तीन तो y का मान बीस और x का मान माइनस एक तो y का मान जो है वो होगा बारह। इन बिंदुओं पर स्पर्श रेखा जो होगी वो x अक्ष के समांतर बनेगी।